मुझे लिए वीडियो को लाइक कर दें आज हमने जो श्रग बनाई है उसके लिए जो उन यूस की है वो इस तरीकी की उन है आगे हम आपको दिखा देंगे कैसी हमने श्रग बनाई है ठीक है पहले उन की बात कर लें क्योंकि फिर बाद में बहुत सारे कॉमेंट आते हैं कि आप उन नहीं बताती है तो उन जो है हमारे पास है इस तरीके की उन है पतला सा धागा होता है इसमें इस तरीके से चमकीले तार पड़े होता है इसको कौन सी उन बोलते है मुझे नहीं पता आप मुझे कॉमेंट करके बताए अगर आपको पता है इसका नाम तो मुझे जर 5 mm का यूज़ करेंगे टोटल इस श्रग में आपकी जो उन लगेगी 300 ग्राम लग जाएगी ठीक है तो इस तरीकी के श्रग है हमने गोल्डन और ग्रीन कलर की बनाई है काफी खुबसूरत लग रहे हैं आप लोग देख सकते हैं तो इसमें ज्यादा कुछ करना ही नहीं होता किसी वी ड्रस के साथ इसी नौरमली डाल सकते हैं तैक है आप चाहें तो इसमें बटन भी लगा सकते हैं और आप ऐसी भी जोड़ सकते हैं तो इसमाल साइज वालों के अराम से आने देखने, उसमने हमने L size बनाया है, और उससे भी बड़ा size बनाना है, XL, AWSL, तो उसी वीडियो में हमने आगे size बताए हैं, तो सबसे पहले हमने slipknot बनाके, एक दो दो चेन बनाके फर्स्ट वाली चेन में डालके हम इसमें एक सिंगल क्रो से बनाएंगे बापत इसी जगे एक और बनाएंगे दो सिंगल क्रो से हो जाएंगी देखिए फिर से इसी जगे बनाएंगे तीन सिंगल क्रो से हो जाएंगी चार और लास्ट पांच पांच सि dc बनाकी इस की इसको हम आगे करेंगे आगे हम नेट परिसोर कराजेंग, तब हम आगे का इससाइपकर बना इसकों सफाल करेंगे अब सबसे पहले हम प्रिसे इस रेये डिजयन में आगे do options स्फेन न हम स्प्रिस कोई है % वाली चैन में और अब यहाँ पर हम एक एक चैन लेकिंगा सको घुमायेंगे और फर्स्ट वाली चैन में हम दो हाफ सुझारी टीन हाफ डबल करुसे बनाएंगे फर्स्ट वाली चैन में देखें एक हाफip डबल करुसे तीन फंदेग साथ निकालते हैं इसको हाफ डबल करूसर बोलते हैं एक बापस इसी जगे बना लिए दो हो गए यह देखिए और यह तीन तीन हाफ डबल करूसर बनाने के बाद अब इसके पास वाली चैन में एक बनाएंगे हम इसमें एक बनाएंगे अब सेप्टी पिन खोलेंगे सेप्टी पिन खोल के इसमें देखिए हम इसके अंदर पहले देखिए एक हाप डिलकरो से बनाएंगे बापस इसी जगे एक और बनाएंगे दो हो गई बापस इसी जगे एक और बनाएंगे तीन बनाएंगे अब बीच वाली में बीच वाली में हम फिर सेप्टी पिन लगा देंगे फिर इसके पास वाली चेन में हम एक हाप डबल करो से बनाएंगे और ये लास्ट वाले में फिर से हम तीन बनाएंगे देखे एक बापस इसी जगे बनाएंगे दो हो जाएंगी और ये लास्ट तीन ठीक है इस तरीके से हमने डिजाइन की फर्स्ट डो बना ली है सेकंड डो में देखे क्या करेंगे सबसे पहले हम चेन बनाएंगे HahahLa फो यहां पर 23 टीन चैन बनाके को गुमाएंगे वदो बार बल को हम कंट नहीं करेंगे अब दो बार बल के फ्रश多ज वरी चैन में डालकर एक ट्रपल क्रोशया एक हो गई ये दिखिए चेन को काउंट नहीं करना है ठीक है इसको काउंट नहीं करना है एक हो बापस इसी जगे हम दो बार बल लेकर एक और ट्रपल करो से बनाएंगे तो ये दो हो गई और फिर से दो बार बल लेकर तीसरी बनाएंगे हम तीन बार एकी चेन में हमने दिखेए इस चैन को count नहीं करना है इस बात का ध्यान रखना है अब हमें एक चैन बनानी है एक चेन बनाके दो बार बल लेके इसके पास वली चेन में एक चेन स्किप करके सेकंड वली चेन में हम एक टुपल क्रोशे बनाएंगे इस तरीके से ठीक है फिर से एक चेन लेनी है और एक चेन को छोड़ना है स्किप करना है, ठीक है, एक चैन लेकर एक चैन स्किप करेंगे छोड़ेंगे, और इसके पास वाली चैन में यहाँ पर, सैप्टी पिन के बराबर में जो चैन है न इसमें हम डाल कर एक टुपिल क्रो से बनाएंगे विड से एक चैन लेकर अब दो बार बल ले लिए सेप्टिपन को खोलेंगे के अंदर पहले एक टॉपल क्रोस से बनाएंगे फिर एक चिन लेकर बापस इसी जगे एक और बनाएंगे एक चिन लेकर बापस इसी जगे एक और बना ली यह देखिए दो हो गई फिर से एक चेन लेकर बापस इसी जगे एक और बनाएंगे तीन हो जाएंगे ठीक है तोटल तीन हमें ट्रबल क्रोसे बनाना है ठीक है बीच वाले में एक चेन लेकर अब फिर से हमने एक चेन ले ली देखिए तीन बना ली एक चैन लेका बीच वाले में हम फिर से सेप्टी पिन लगा देंगे जस्ट इसके पास वाली चैन में भी एक चैन लेकर बनाएंगे हम इसमें इस तरीके से ठीक है जैसे हम बता रहे हैं सिम बैसे ही आपको बनाना है फिर एक चेन लेकर एक चेन स्किप्ट करेंगे छोड़ेंगे सेकंड वाले में बनाएंगे एक ट्रबल क्रोस्या फिर से एक चेन लेकर एक चेन छोड़ेंगे लास्ट वाले में बनाएंगे तीन बार एक बार बना लिए अब आप पर शिपीजेगे एक बार और बनाएंगे ये दो बार हो गया और ये लास्ट तीन ये देखे डिजाइन के हमने दूसरी रो भी कम्प्लीट कर ली है अब तीसरी रो स्टार्ट और ये डिजाइन की तो अब हम एक चेन लेके फिर से इसको घूमाएंगे और फर्स्ट वाली चेन में हम तीन बार हाप डबल करोस्य बनाएंगे ये फर्स्ट वाली चेन में तीन बार बनाएंगे एक दो तीन तीन बार बनाने के बाद अब हम देखिए इसके पास वाली चैन में बनाएंगे फिर इसके पास वाली चैन में बनाएंगे फिर यहाँ बीच में जो एक चैन का स्पेस दिया था इसमें बनाएंगे तो एक हमें जाली के उपर बनाना है और एक हमेट जो हमने ट्रपल क्रो से बनाई है उसके उपर बनाना है ठीक ऐसी ही बनाते हुए हम चैप्टी पिन तक लेखर जाएंगे सेप्टी पिन खोल कर इसके अंतर देखिए तीन बार हमें हाप डबल क्रो से बनाना है एक एक बना ले हमने बापस इसी जगे फिर से बनाएंगे दो और फिर से बनाएंगे तीन बार बनाना है जो दूसी वाली हमने हाप डबल करो से बनाए तो उस वाली चेन पर हमें सेप्टी पिन फिर से लगा देनी है ठीक है फिर देखिए हम इसके पास वाली जो जाली है एक चेन की इसके अंदर बनाएंगे और एक हम इसके उपर बनाएंगे जाली के अंतर बनाएंगे और एक इसके उपर बनाएंगे ऐसी ही बनाते हुमें लाश्ट तक लेकर जाना है तरह के से बनाते हुदं हम आ गये लास्ट में हमने तीन बनाएं थी तो तीनों के उपर दो के उपर हम तीन बनाएंगे वह यह देखिए थीन बना लिया ठीक है तो design की तीसी रो complete हो गई है अब चौती रो पर देखे क्या करेंगे हम यह तीन रो हमने बना लिए हैं चौती रो में फिर से हम तीन चैन बनांके इसको गुमाएंगे दो बार बल ले लिए फर्स्ट वाली चैन में हम तीन बार triple crochet बनाएंगे ठीक है एक, दो, और लास्ट तीन एक चिन लेकर एक चिन छोड़ेंगे सेकंड बाले में बनाएंगे एक चिन लेकर एक चिन को छोड़ेंगे सेकंड बाले में बनाएंगे एक चिन छोड़ेंगे इसमें बनाएंगे एक चेन लेकर छोड़नी है, Second Volume बनाएंगे चेन लेकर एक चेन छोड़नी है, Second Volume बनाएंगे ऑफी तरीके से हमें बनाती हुए चेन जो हमने सेप्टी पिन लगाई है, बहां तक लेकर आना है एक चेन छोड़के यहां बनाएंगे इस तरीके से और अब हम 70 पिन को खोलेंगे एक चेन लेके 70 पिन खोलेंगे इसके अंदर हम 3 बार बनाएंगे ठीक है तो 70 पिन के बरावर में हमने देखिए यहां बनाया है और 70 पिन खोल कर इसमें बनाएंगे फिर इसके बार इसमें बनाएंगे ठीक है इन तीनों फंदे में हमारा डिसाइन बनेगा तो अब पिन को खोलेंगे के अंदर एक बार बनाया वापपस इसी जगे फिर से बनाएंगे वो बार फिर से एक बार और बनाएंगे तो तीन बार हो जाएगा ठीक है इस जगे बीच में हमें एक एक चेन लेकर बनाना है ठीक है तो इस तरीके से हमने बना लिया आप फिर से बीच वाले में सेकंड वाले में फिर से हम सेप्टी पिन लगाएंगे यहाँ पर आई होप आपको समझ आ रहा होगा मुझे कॉमेंट करके जुरूर बताना अप लोग आपको मेरा समझाने का तरीका कैसा लगता है ठीक है तो इस तरीके से हमने बना लिया अब देखिए फिर एक चैन लेकर इसके पास वाली चैन में बनाएंगे यहाँ पर अब ऐसे ही एक चैन लेनी है एक चैन छोड़ते हुएह हम last तक बना के लेके जाएंगे एक chain छोड़ेंगे second बालेंगे ठीक है इस तरीके से बनाते हुआ हमें last में लेकर आना है और last वाले फंदे पर हमें तीन बार triple cruise से बनाना है ठीक है तो last वाला और starting वाले पर जो हम तीन तीन triple cruise से बना रहे हैं हमें chain नहीं ले रहे हैं without chain के तीन बार बना रहे है बीच में हमें chain ले रहे हैं ठीक है बीच में जो है एक एक chain लेके बना रहे है इस बात का ध्यान रखना है जब आप लोग same step follow करेंगे तो आपका same जो है shrug बन जाएगा कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगी अगर फिर भी आपको दिक्कत हो तो आप comment करके पूछ सकते हैं ठीक है मैं हर अपने comment का reply देती हूँ तो इस तरीके से हम बनाते हो आगे हैं अब एक chain लेके एक chain छोड़ेंगे last वाले में हम without chain के तीन बार बनाएंगे अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो इसको लाइक करना बिल्कुल ना भूलें आप लोग अगर वीडियो को लाइक करेंगे मुझे बहुत खुश्य होगी और मुझे लाइक करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है तो आप लोग प्लीज आपको कुछ नहीं करनाए पैसे भी नहीं जाथे हैं थीक है तो डिजाइन के देखीide 5 में प्रींगे बुट कर ली है पांच मेरो में अब क्या करेंगें पीर से एक चेंण लेकर गुमाएंगे गुमाने के बाद फर्स्ट वाली चेन में हम तीन हाप डबल करोसे बनाएंगे देखी एक बापत इसी जगे एक और बनाएंगे दो हो जाएंगी देखी और फिर से एक बार और बनाएंगे तो तीन हो जाएंगे तीन हाप डबल क्रोशा के बाद अब हमें इसके पास वाली चेन में एक हाप डबल क्रोशा बनाएंगे फिर इसके पास वाली चेन में बनाएंगे एक बार और अब जो हमने एक चेन का स्पेस लिया था जाली के अंदर बनाएंगे इसके अंदर एक हम इसके उपर बनाएंगे एक इसके अंदर बनाना है फिर एक इसको उपर बनाना है यहाँ पर एक इसके अंदर बनाएंगे यहाँ पर एक इसको उपर बनाएंगे यहाँ पर ठीक है तो इसी तरीके से बनाते हुए हमें 70 पिन तक लेकर जाना है ठीक है देखे हम ऐसी बनाते उपर तक आ गए है और अब इस पिन को खोलेंगे पिन के अंदर हमें सेम तरीके से फिर तीन बर बनाना है एक हो गया दो और पापस इसी जगे एक और बनाएंगे तीन तो अब फिर से बीच वाली चैन में हम सेप्टी पिन लगाएंगे यहाँ पर फिर सेम तरीके से स्टार्ट करना है एक जाली के अंदर हाप डबल करू से बनाना है और एक स्कूप पर बनाना है यहाँ पर इस तरीके से बनाते हुए लास्ट में लेकर जाएंगे और लास्ट में तीन हावडबल क्रोस से बनाएंगे ठीक है तरीके से बनाते हुए हमें लाश्ट में लेकर आ गए लाश्ट वाले फंदे पे तीन बर बनाएंगे इसमें ठीक है इस तरीके से पांच मीरों भी हमारी कम्पलीट हो गई है इसी स्टेप को फॉलो करते हुए बनाते जाना है ठीक है पांच रो हमने बना ली है अब फिर से हम चार चैन बनाएंगे यहाँ पर सॉरी तीन चैन बनाएंगे तो यहाँ पर हम कलर चेंज करेंगे तो हमने क्या आए जो तीसरी हाप डेवल करो से बनाई है जालेंगे और एक दो तीन चार चैन इसलिए बनाई है हमारी जो गरिन कलर की उन है थोड़ी सी पतले है ठीक है इसलिए चार चैन बना ली चैन को काउंट नहीं करना है अब फिर से फ़र्स्ट वाली चैन में हम तीन बार ट्रपल क्रो से बनाएंगे एक दो और एक तीन अब फिर से एक चैन लेनी है एक चैन छोड़ के सेकंड वाली में बनाएंगे इसलिए एक चैन लेकर एक चैन छोड़ेंगे सेकंड वाली में बनाएंगे इसी तरीके से एक चैन लेनी है एक चैन छोड़नी है सेकंड वाली में बनाना है तो ऐसी ही बनाते हुए हम जो सेप्टी पे लगाईए बहां तक लेकर जाएंगे झाली में बनाएंगे यह देखे सेप्टी पिन तक आ गए है अब यहाँ पर बनाएंगे सेप्टी पिन के पास बाली चैन में एक चैन छोड़कर देखिए बना ली अब सेप्टी पिन को खोलेंगे एक चैन लेकर सेप्टी पिन खोलेंगे इसके अंदर पहले एक ट्रॉपल क्रोस या एक चेन बापस इसी जगे दूसरी बनाएंगे चेन और तीसरी बनाएंगे तीन बार हमने बना लिए फिर से बीच वाले में हम सेप्री पिन लगा देंगे ठीक है अब फिर से एक चेन लेकर एक चेन हम छोड़ेंगे चेन नहीं छोड़ेंगे यहां पर पास वाली चेन में ही बना लेंगे ठीक है इस तरीके से बनाना है इस तरीके से फिर से आपको समझा दूँ देखें यहाँ पर हमें इस तरीके से बनाना है जो बीच वाला फंद है इसके पास वाली चैन में बनाना है और इस साइड भी बनाना है ठीक है इन तीनों में हमारे रजाइन बनेगी देखें इसमें हमने बनाया बिदाउर चैन के फ हो चंड नें पे due lot गश्य ँप्लेट्व कर शकते हैं अब पर अब सी हम एक चेन लेकर एक गश्य और फिर शो और इस तरीगे से पूरी पर बनाई तोटल हम ने इसी तरीगे से एक रुमे डब गुटने पंदरा रो बनाई है अप लोग काउंट करके देख लेए जो हमने डिजाइन की रो से स्टाइड का था तो ये टोटल हमाई 15 रो बन गई थीक है तो आपको दिखाते हैं चान्ट करके आपको दिखा दे रो तो दिखिएए डिजाइन की जो पहली हाप डबल नहीं थी एक, दो, तीन, तीन हो गई यहाँ पर, चार, पाँच, ठीक है, फिर ग्रीन बाली जो है, वो छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, एक पंदरा रो हमने बना ली है, ठीक है, इतना हमने बनाया है, गाइस, इसके आगे का हमने पार् लिंक आपको डिस्कप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, क्या हुआ ना, कल जो है, डाटा खुला रहा गया, और आधा डाटा खतम हो गया, तो जो बचा हुआ है, डाटा है, एमबी है, उससे मैं ये वीडियो अपलोड कर रहे हूं, तो पार्ट टू में के साथ चैनल को जरू सस्क्राइब करें, बाई